Hello my dear students, welcome to Dream Classes. आप सभी को आज फिर से नया, है ना, नया समय नया दौर के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, है ना। आप सब मेरे साथ बने रहिएगा। आज मैं जो है रिफ्लेक्शन, है ना, प्रकाश का परावर्तन के, है ना, प्रकाश का परावर्तन के बारे में समझेंगे। लेक्चर नंबर थ्री है, है ना। इसको हम आगे बढ़ाइए, बढ़ाएंगे, है ना। आप सब जो है हमसे बने रहिएगा इस वीडियो में, है ना, शुरू से अंत तक। हम वादा करते हैं आप सबसे कि जीरो से, जिसे कहा जाता है जीरो से टू हीरो लेवल, है ना, तो जीरो से हीरो लेवल तक आज जो है पढ़ाने वाले हैं ना, तो आप सब बने रहिएगा। तो आज चलते हैं, आज अगला क्लास, है ना, ध्यान से देखिएगा कि प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का क्या है, परावर्तन, समझ में आ गया। इसके पिछले वाले वीडियो में हम जो है कुछ हद तक पहुंच चुके थे, है ना, इसके और आगे पहुंचने की कोशिश करेंगे, है ना। चलिए चलते हैं कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होता है, समझ में आ गया, क्लियर है। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का परावर्तन के बारे में आज समझेंगे, अच्छी तरीका से समझेंगे आप सबको, है ना, ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, है ना। तो अब चलते हैं क्लास लेक्चर नंबर थ्री है क्लास टेंथ का, प्रकाश का परावर्तन। न्यूटन ने बता दिया था सबसे पहले क्या चीज, कि प्रकाश कण होता है। उसी के बाद आए थे, है ना, हाइगेंस आए थे, जो कुछ बोले थे, क्या चीज बोले थे, तो तरंग है, है ना। वो भी रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का परावर्तन के बारे में समझाए थे, अपवर्तन के बारे में समझाए थे, है ना, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बारे में समझाया गया था, है ना, और तरंग के द्वारा, है ना, व्यतिकरण के बारे में, प्रकाश व्यतिकरण के बारे में समझाया गया था, है ना। फिर कण के बारे में आए थे, है ना, बहुत सारे वैज्ञानिक आए थे, उसको, उसको बहुत सारे चीज को दिखाया गया था, है ना। तो आज हम उसी उन्हीं के लिखे हुए, है ना, नियमों को पालन करते हुए हम आगे बढ़ने वाले हैं, है ना, अच्छी तरीका से समझेंगे, कोई दिक्कत। तो चलते हैं कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का परावर्तन, है ना, ध्यान से देखिएगा, प्रकाश का परावर्तन के बारे में समझिएगा कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। परावर्तन मतलब क्या जी, बदलाव आना। परावर्तन माने क्या होता, बदलाव। तो परावर्तन होगा तो क्या प्रकाश आएगी तो क्या परावर्तन के बाद उसका रंग बदल जाएगा, समझ में आ गया ना, उसकी स्थिति बदल जाएगी, तो कुछ नहीं बदलेगा, है ना। बदलेगा तो सिर्फ किस, क्या बदलेगा, तो पथ बदलेगा।
है ना, और मीडियम परावर्तन में वही रहता है। समझ में आ गया? अब जैसे कि कोई भी चिकना सतह पर या दर्पण पर, कोई चिकनी दर्पण पर जब प्रकाश आती है, समझिएगा प्रकाश के परावर्तन के बारे में समझा रहे हैं, कोई दिक्कत? तो जब कोई भी प्रकाश, है ना, चिकनी सतह से टकराती है और जिस माध्यम में आती है और उसी माध्यम में क्या होती है, लौट जाती है, तो ये घटना जो है प्रकाश का परावर्तन के बारे में समझाता है। समझ में आ गया? प्रकाश का परावर्तन डिफिनेशन बोलेगा तो क्या लिखेंगे कि जिस माध्यम से आती हुई प्रकाश की किरणें किसी चिकनी सतह से टकराकर उसी माध्यम में लौट जाती है, तो लौटने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। समझ में आ गया? लौटने की घटना को क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। जो आती हुई जो आती है प्रकाश उसे हम आपतित किरण कहते हैं। क्या कहते हैं जी? आपतित, आपतित किरण कहते हैं। समझ में आ गया? क्लियर है? और उसके बाद जो लौट कर चली जाती है उसे हम क्या कहते हैं? परावर्तित किरण, परावर्तित किरण कहते हैं। समझ में आ गया? कोई दिक्कत यहां तक? तो इसको हम क्या बोलते हैं? इंसिडेंट रे, आने वाली किरण को, और जाने वाले परावर्तन के बाद रिफ्लेक्सिव है रे। समझ में आ गया? इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्सिव रे, कोई दिक्कत? समझ में आ गया? परावर्तन के क्या होता है, प्रकाश का परावर्तन के बारे में समझाया अभी तक, है ना। क्या बताए कि परावर्तन किसे कहते हैं, प्रकाश को कब कहेंगे कि परावर्तन हो रहा है, है ना। तो समझेंगे कि जब प्रकाश की किरणें किसी चिकनी सतह से टकराने के बाद जिस माध्यम में आती है, है ना, जिस माध्यम से वो आती है प्रकाश की किरणें, उसी माध्यम में क्या होता है, लौट जाती है। तो लौटने की घटना को क्या कहते हैं? परावर्तन कहते हैं। समझ में आ गया? उसकी रास्ता उसी माध्यम में रहती है, सिर्फ क्या होती है, उधर ही जिस माध्यम से आती है उस माध्यम से क्या होती है, लौटती चली जाती है। उसे हम क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। क्लियर है? समझ में आ गया? कोई दिक्कत? तो बताइएगा, ये चिकना सतह है तो आने वाली किरण को क्या कहते हैं? आपतित किरण, इंसिडेंट रे, है ना। और जाने वाली प्रकाश की किरण को क्या कहते हैं? तो परावर्तित किरण, मतलब रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्टेड रे। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? और इसी को हम, हम जब क्या करते हैं, अभिलंब डालते हैं, है ना, ध्यान से देखिएगा, क्या डालते हैं, तो अभिलंब।
अभिलंब जब डालते हैं इस पर, क्या डालते हैं? अभिलंब। तो अभिलंब जो है इसको दो पार्ट में बांट देती है और क्या बना देती है? तो एंगल बना देती है दोनों के बीच। समझ में आ गया? तो इसको हम, ये जो एंगल बना है ना, क्या बना ये एंगल बना जो है ना, ये क्या बना? एंगल। तो इंसिडेंट रे है ना, और ये नॉर्मल जो है इसको हम नॉर्मल कहते हैं, अभिलंब है ना, क्या बोलते हैं? नॉर्मल, अभिलंब बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? अभिलंब। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? तो प्रकाश का परावर्तन के बारे में सबसे पहले समझाएं। जब किसी प्रकाश की किरणें जिस माध्यम से आती है, चिकनी सतह से टकराने के बाद उसी माध्यम में लौट जाती है, तो लौटने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। और आने वाली किरण को आपतित किरण, इंसिडेंट रे, और जाने वाली प्रकाश की किरण लौटने के बाद उसको हम परावर्तित है ना, रिफ्लेक्टिव रे रे कहते हैं। समझ में आ गया? उसके बाद जिस ये दोनों के बीच हम जो अभिलंब डालते हैं पॉइंट पॉइंट के जैसा है ना, अभिलंब को क्या डाला जाता है? तो कट लाइन के द्वारा क्या दर्शाया जाता है। तो जो बीच में डाले उसको क्या कहेंगे? अभिलंब बोलेंगे। कोई दिक्कत है यहां तक? तो अभिलंब डालेंगे और अभिलंब और आपतित किरण, तो इंसिडेंट रे, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? कोण आई से सूचित किया जाता है। और रिफ्लेक्टेड रे मतलब आर से सूचित किया जाता है। उसका पहला अक्षर क्या है? आर, तो आर से सूचित किया जाता है। इधर आई है अक्षर, पहला अक्षर, तो आई से सूचित किया जाता है। कोई दिक्कत है? समझ में आ गया? इतना बात क्लियर है? तो समझिएगा, आपतित किरण आने वाली किरण को क्या कहते हैं? आपतित किरण। अपरावर्तन के बाद लौटने वाली किरण को क्या कहते हैं? परावर्तित किरण कहते हैं। समझ में आ गया? और अभिलंब डालें तो अभिलंब और आपतित किरण के बीच जो कोण बनता है, तो आपतित को क्या बोलते हैं? इंसिडेंट बोलते हैं। इसीलिए पहला अक्षर आई है, इसीलिए आई कोण से सूचित किया जाता है, है ना, आपतित कोण को, आपतन कोण को। और जिसको हम परावर्तित किरण कहते हैं, परावर्तित का मतलब रिफ्लेक्टेड, तो रिफ्लेक्टेड are पहला अक्षर होता है, इसीलिए इसको आर कोण, इस कोण को हम किससे सूचित करते हैं? तो आर कोण से सूचित करते हैं। कोई दिक्कत है? समझ में आ गया? क्लियर है? अब इसको हम क्या कहेंगे जी, ध्यान से देखिएगा, इसको आपतन कोण कहते हैं, आपतन कोण, ध्यान रखिएगा। और इसको हम क्या बोलते हैं? परावर्तन कोण है, क्योंकि परावर्तन कोण परावर्तित किरण से बना हुआ है, परावर्तन कोण।
समझ में आ गया? क्लियर है? कोई दिक्कत? क्लियर है ना? तो अब चलते हैं आगे। तो आपतित किरण और अभिलंब के बीच जो कोण बनती है उसे आपतन कोण कहते हैं, और अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच जो कोण बनते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? परावर्तन कोण बोलते हैं। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? तो जब हम किसी चिकनी सतह पर तिरछी जो है, है ना, तिरछी लाइन से हम क्या करते हैं, प्रकाश को लाते हैं, तो क्या बोलती है, है ना, ध्यान से देखिएगा, उसी जिस जितना कोण से सतह से जितना कोण से आती हुई आती है बना, बनाते हुए, उतना ही कोण से क्या होती है, परावर्तित भी हो जाती है। इसमें याद रखना, कोई दिक्कत? छोटी छोटी बात इसको क्या करना है, ध्यान में रखना है ना। क्या बोले कि जिस जितना कोण बनाते हुए सतह से टकराती है प्रकाश की किरणें, उतना ही कोण से क्या हो जाती है, लौट जाती है। सतह से बनाते हुए उतनी ही कोण से क्या होती है, लौट जाती है। समझ में आ गया? और जब ध्यान से देखिएगा, जब हम किसी पर लंब डालते हैं, है ना, और लंब डालने के बाद क्या चाहिए, अब बोले कि इसको हम ऐसे करके बांट देते हैं, और कौन को, ये तो ये पूरा टोटल कितनी डिग्री होती है, है ना, तो 180 डिग्री का होता है। तो ध्यान से देखिएगा कि ये दोनों कोण जब बराबर हो गया तो बताइए तो ये आपस में, तो ये दोनों कोण आपस में बराबर हो जाएगा, है ना, आपस में बराबर हो जाना चाहिए, और बराबर होगा ये, क्यों? क्योंकि जब हम लंब डालते हैं तो इतना कोण कितना डिग्री का बनाता है, तो 90 डिग्री का। तो जितना मान लीजिए ये बना लिया थीटा डिग्री, तो ये तो भी इधर भी तो लंबे 90 डिग्री बनाएगा। तो 90 डिग्री बनाने का मतलब क्या चाहिए, इधर भी जब ये दोनों बराबर होता है, जितना एंगल बनाते हुए आती है उतना एंगल बनाते हुए कुछ होती है, परावर्तित हो जाती है, है ना। तो उसी प्रकार हम इसको भी थीटा मानना पड़ेगा, और जब इसको हम थीटा माने हैं तो ये दोनों भी थीटा होता है, ये पूरे टोटल कोण कितना हो जाएगा, 180 डिग्री का। तो 180 डिग्री का इसका मतलब इधर कितना हो जाएगा, ये 90 माइनस कितना हो जाएगा, थीटा डिग्री, क्योंकि इतना दूर कितना बनाता है 90 डिग्री, इतना दूर थीटा बना लिया। उसी प्रकार इतना दूर फिर 90 डिग्री बनाता है और ये भी थीटा बना लिया, इसका मतलब इधर तो भी कितना बनाएगा 90 माइनस थीटा। तो क्या ये दोनों कोण बराबर हुआ कि नहीं आपस में, है ना। इसीलिए बोला जाता है परावर्तन के कितनी नियम होती हैं, तो दो नियम होता है। पहला नियम में बोलता है, पहला नियम क्या है, परावर्तन के कितने नियम, दो नियम बोला जाता है ना। इसीलिए कहा जाता है कि परावर्तन के, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं, तो परावर्तन के दो नियम होते हैं। कितने नियम होते हैं, दो नियम। और कौन कौन सा नियम को दर्शाया गया जी, समझ में आ गया। तो पहला नियम कहता है कि आपतन कोण, कौन सा, आपतन कोण, आपतन कोण बराबर होता है परावर्तन कोण से।
परावर्तन कोण का। समझ में आ गया? क्लियर? इसको हम कोण आई से सूचित करते हैं, बराबर कोण इसको हम आर से सूचित करते हैं। क्लियर है? इतना बात क्लियर? परावर्तन के कितने नियम होते हैं? तो दो नियम होते हैं। पहला नियम क्या बोलता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों आपस में क्या होती है? बराबर होती है। समझ में आ गया? और ध्यान से देखिएगा, इसमें क्या क्या चीज बताइए, बताना है आप सबको, इसमें क्या क्या चीज होता है। तो आपतित किरण, परावर्तित किरण और डाला गया अभिलंब जो होता है समतल सतह के एक ही बिंदु पर स्थित है। यहां पे कह सकते हैं कि नहीं, ध्यान से देखिएगा, है ना, क्या क्या चीज एक ही बिंदु पर है। तो आपतित कोण, परावर्तित कोण और डाला गया अभिलंब तीनों जो है एक सतह के कितनी बिंदु पर है? एक ही बिंदु पर स्थित होता है। समझ में आ गया? दूसरा नियम क्या बोला? पहला नियम सबसे पहले, तो पहला नियम क्या बोला? आपतन कोण और क्या होती है? परावर्तन कोण दोनों आपस में बराबर होती है। और जब बराबर हो गई तो ध्यान से देखिएगा और क्या क्या चीज होती है। तो आपतन कोण हमको तो पता लग रहा है ना, देखने में भी पता लग रहा है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण, आपतन किरण और परावर्तित किरण और डाला गया अभिलंब जो सतह के एक ही बिंदु पर स्थित होता है। ये तो पता है आप सबको, है ना, दिखाई भी लग रहा है, है ना। क्या बोले कि आपतन, आपतित किरण और परावर्तित किरण और डाला गया अभिलंब जो होता है तीनों जो है ये समतल सतह के एक ही बिंदु पर स्थित होता है। दूसरा नियम लिखा जाएगा तो उसी तरह का, उसी प्रकार जो है दूसरा नियम क्या हो जाएगा? दूसरा नियम क्या बोलता है? आपतित किरण, सबसे पहले क्या चाहिए? आपतित किरण, परावर्तित किरण, परावर्तित किरण और क्या डाले? डाला गया अभिलंब, डाला गया अभिलंब सतह के, सतह के क्या होती है? एक ही, एक ही बिंदु पर स्थित होता है।
स्थित होता है। समझ में आ गया? कोई दिक्कत यहां तक? परावर्तन के कोई पूछेगा तो कितनी नियम होती है जी? तो परावर्तन, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम? तो दो नियम होता है। पहला नियम क्या बताए? पहला नियम क्या होता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में दोनों क्या होती हैं? बराबर होती है। और दूसरा नियम क्या? तो आपतित किरण और परावर्तित किरण और डाला गया अभिलंब जो है, है ना, क्या होती है? तीन ए सतह के एक ही बिंदु पर स्थित होता है। समझ में आ गया? दो नियम होता है, है ना। न्यूटन जी जो है छठा क्लास से ही क्या होते पढ़ा, इसको जो है छठा क्लास में ही क्या गया, समझाया गया, और उतना ही बच्चा से क्या हो गया, हम सब सीखते आ रहे हैं, है ना। छठा क्लास में ही पढ़ना है प्रकाश का परावर्तन के बारे में, है ना, समझिएगा। कोई दिक्कत? न्यूटन जी इतनी सरल भाषा में समझा दिए थे, है ना, कि छठा क्लास से ही क्या होने लगा था, हमको समझ में आने लगा था प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? तो परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन के बारे में समझ गए। प्रकाश का परावर्तन कब होता है? जब किसी किरण को चिकनी सतह से टकराती है, जिस माध्यम से आती है और उसी माध्यम में लौट जाती है, तो लौटने की घटना को क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। कोई दिक्कत? परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन के दो नियम होते हैं, कौन कौन सा? तो आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों आपस में बराबर होती है। और दूसरा नियम क्या बताए? आपतित किरण, परावर्तित किरण, डाला गया अभिलंब जो होता है, तीनों एक ही सतह के एक ही बिंदु पर होता है। समझ में आ गया? समझ में आ गया ना? चलते आगे, ध्यान से देखिएगा। आने वाली किरण को आपतित किरण और परावर्तन के बाद जाने वाली किरण को क्या कहते हैं? परावर्तित किरण। और इस पर डाला गया अभिलंब, तो जो इसके बीच में जो डालते हैं लंब, उसको हम अभिलंब के से सूचित करते हैं, है ना। और अभिलंब और आपतन, आपतित किरण के बीच जो बनता है कोण, आपतन कोण कहलाती है। और अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच जो बनता है कोण, उसे हम परावर्तन कोण कहते हैं। इसमें जो है कुछ शर्त भी है, ध्यान से देखिएगा। बोला गया है जब किसी जब किसी चिकनी सतह से जितनी कोण बनाते हुए आती है किरणें सतह से, और टकराने के बाद जितनी कोण बनाते हुए उतना ही कोण बनाते हुए क्या होती है, परावर्तन भी हो जाती है। समझ में आ गया? इसका मतलब ध्यान से देखिएगा कि जब हम, अब आप बोल सकते हैं ना, क्या बोल सकते हैं कि जब किसी, अच्छा बताइए तो 90 डिग्री से आएगा तो किधर जाएगा, है ना, 90 डिग्री बनाते हुए, इसका मतलब 90 डिग्री से बनाते हुए जब सतह पर आती है 90 डिग्री बनाकर, तो 90 डिग्री बना करके क्या होना चाहिए, परावर्तन होना चाहिए। तो सही बात है ना, तो परावर्तन भी उतना ही डिग्री पर होगा। तो बताइए तो ध्यान से, 90 डिग्री से आया सतह से और 90 डिग्री परावर्तन के बाद क्या हो गया, लौट हो गया। तो बताइए तो उस जिस लाइन से आया है ना, जिस लाइन से आया और उसी लाइन से क्या हो गया, वो चला गया, गुजर गया। तो बताइए तो परावर्तन कोण और आप, आपतन कोण और परावर्तन कोण कितनी डिग्री का होगा? तो जीरो डिग्री का होगा। क्यों? क्योंकि जब हम बोलते हैं ना, जितनी कोण आती है, आती हुई प्रति आती है प्रकाश की किरणें, जितनी कोण बनाती है सतह से, उतने ही कोण बनाते हुए क्या हो जाती हैं, परावर्तित हो जाती हैं। तो 90 डिग्री के बनाया तो इधर भी तो 90 डिग्री बनना चाहिए, और दोनों को जब हम आप सम सतह से जो कोण बनती है उसको हम आपतन कोण नहीं कहते हैं, क्या बोलते हैं, अभिलंब। तो ध्यान से देखिएगा, अभिलंब भी इसी पर हो जाएगा। तो अभिलंब और आपतित कोण, आपतित किरण और परावर्तित किरण तीनों एक ही लाइन में रहेगा। बताइए तो कितनी डिग्री पर रहेगा? तो बोलिएगा कि दोनों के बीच की कितना डिग्री हो जाएगा, तो जीरो डिग्री का हो जाएगा। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? इसीलिए बोला जाता है कि जब किसी प्रकाश की किरणें को लंबवत लंबवत किसी समतल सतह पर टकराते हैं तो जीरो डिग्री बनाते हुए परावर्तन होकर उसी रास्ता पर चली जाती है। समझ में आ गया? इतना क्वेश्चन है ना, ये सब क्वेश्चन जो है छोटा छोटा याद रखना आप सबको, क्लियर है? तो इसमें जो है थोड़ा सा क्वेश्चन चलते हैं, देखेंगे देखेंगे कि आप सबको कितना जो है पचा है, है ना, पचना चाहिए जितना, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है कि प्रकाश की किरणें जो है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि प्रकाश की किरणें, प्रकाश की किरण सतह से सतह से 30 डिग्री का कोण बनाती हुई, प्रकाश की किरणें सतह से 30 डिग्री का कोण बनाती हुई आपतित होती है, आपतित आपतित होती है तो आपतन कोण कितना होगा? आपतन कोण बराबर वाट। इसका मतलब आपतन कोण पूछ रहा है। समझ में आ गया कि जब प्रकाश की किरणें जो है सतह से कितनी डिग्री का कोण बनाती हुए, तो 30 डिग्री का कोण बनाते हुए आती है, मतलब आपतित होती है, तो बताइए आपतन कोण कितना डिग्री का होगा? इसका मतलब कौन सा कोण पूछ रहा है, कोण आई है ना, इंसिडेंट इंसिडेंट एंगल वाला है ना, कोण आई का क्या मान पूछ रहा है हमको, कोई दिक्कत? तो कोण आई का मान पूछेगा तो इसी के बराबर होता है क्या चाहिए, कोण आर के बराबर, इसका मतलब आर भी निकल जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम आप सबको नहीं है। ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले क्या बोला कि एक चिकनी सतह से, है ना, चिकनी सतह से यहाँ पे होगा, कोई दिक्कत तो लिख लेना। तो जब किसी चिकनी सतह से जितनी डिग्री का कोण बनाते हुए, जितनी एंगल का कोण बनाते हुए आपतित होती है सतह से, उतना ही एंगल बनाते हुए क्या हो जाती है, परावर्तन भी हो जाती है। तो बताइएगा ये जो है समतल सतह है, आती हुई प्रतीत होती है, इसका मतलब आपतन कोण, आपतित किरण, और ये जाती हुई पर, जाती हुई है, है ना, जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, परावर्तित किरण। तो बताइए तो इसको हम क्या बोलते हैं, अभिलंब बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, तो बोलिए कि आई से सूचित करते हैं, इसका मतलब इंसिडेंट रे, आप कुछ परावर्तन आपतन कोण है ना, और इसको क्या बोलते हैं, परावर्तन कोण, कोण आर बोलते हैं। समझ में आ गया। अब बताइए क्या कहां से बना रही है, तो सतह से बना रही है, इसका मतलब सतह कौन हो गया, ये वाला हो गया। तो इसके बीच कितना आपत आती हुई प्रतीत होता है, इसका मतलब आती हुई ही नहीं बोल रहा है, तो इसके और सतह के बीच जो कोण बन रहा है कितना डिग्री का कोण बन रहा है, तो बोल रहा है कि कितना डिग्री का, तो 30 डिग्री का। समझ में आ गया। इसका मतलब अभी तुरंत समझाएं तो जितना डिग्री का कोण बनाते हुए आती है कोई किरणें सतह से टकराती है और उतना ही कोण बनाते हुए परावर्तित हो जाती है। तो उसी तरीका से बताइएगा तो ये 30 डिग्री का है तो ये भी तो 30 डिग्री का होगा। बताइए समझ में आ गया। या तो हमको इससे कोई मतलब नहीं क्योंकि आपतन कोण पूछा तो इसमें हम कुछ दिक्कत नहीं करेंगे, है ना, ध्यान से देखिएगा, इसको हम नहीं कुछ कर, करेंगे, क्लियर है। अब बताइए तो अभिलंब और जो है इधर कितना डिग्री का पूरा फूल कितना डिग्री का कोण बनाती है, तो बोलिए कि 90 डिग्री का कोण बनाती है। कितना डिग्री का कोण बनाती है, तो 90 डिग्री का। तो 90 डिग्री का पूरा फुल कोण बनाती है जिसमें तो 30 डिग्री का कोण बनाते हुए आती है। प्रकाश की किरणें क्या होती है, सतह से टकराती है। कितनी डिग्री का कोण बनाते हुए, 30। इसका मतलब जितना कितना डिग्री घट जाएगा, 30 डिग्री तो आती हुई प्रतीत हो रही है ना, और उसके बाद जो बचेगा इधर बच जाएगा, इसका मतलब कितना डिग्री, तो बोलिएगा कि 60 डिग्री। कोई दिक्कत है, 60 डिग्री बोलिएगा, इसका मतलब इंसिडेंट एंगल कितना हो जाएगा, तो 60 डिग्री का। कोई दिक्कत। उसी प्रकार जब इसको हम निकालेंगे तो इसका दोनों बराबर हो जाता है परावर्तन के नियम से। परावर्तन के नियम से जब बराबर बराबर हो जाता है तो इसके बराबर ये वाला हो जाएगा। अच्छा बताइए तो जितना डिग्री का कोण बनाते हुए आती है उतना ही डिग्री का कोण बनाते हुए परावर्तित हो जाती है। इसको हम इसका मतलब ये तीनों कोण निकाल सकते हैं। समझ में आ गया। इसीलिए क्वेश्चन में ध्यान से देखिएगा, कोई दिक्कत। चलते हैं आगे, चलिए कितनी डिग्री का हो गया इंसिडेंट रे, कितना डिग्री का, तो 90 माइनस तीस डिग्री बराबर कितना डिग्री, बोलिएगा कि 60 डिग्री। समझ में आ गया, क्लियर है। अब अगला पॉइंट चलते हैं, परावर्तन तो हो गया जी, क्लियर है। प्रकाश का परावर्तन के बारे में समझ गए कि परावर्तन क्या क्या चीज होता है, समझ में आ गया। तो अब चलते हैं दर्पण के बारे में समझेंगे, किसके बारे में, तो दर्पण।
दर्पण जिसे हम क्या बोलते हैं, मिरर, है ना, क्या बोलते हैं जी, मिरर, है ना। अब बताइएगा दर्पण किसे कहेंगे और लेंस में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, है ना। दर्पण और लेंस में क्या है, डिफरेंस क्या है, दोनों में अंतर भी है। तो दर्पण क्या करता है, प्रकाश को पूरी के पूरी तरीका से परावर्तन कर देता है, है ना, दर्पण। और लेंस जो होता है क्या करती है, तो प्रकाश को अपवर्तन करती है। क्या वो करती है, तो अपवर्तन करती है। अपवर्तन मतलब एक माध्यम से आती है, है ना, मान लीजिए कांच का शीशा आई है, है ना, कांच का कुछ मतलब क्या है, सील है, है ना, उससे हम जब प्रकाश को गुजारते हैं तो इधर मान लीजिए वायु है, है ना, वायु माध्यम है, तो ये क्या है, क्या है, इसके लिए तो संघनन माध्यम हो गया ना, कांच है, क्या है, कांच है, तो इसका मतलब संघनन माध्यम है। तो संघनन माध्यम से क्या होती है, अभिलंब की ओर भागती है। इसका मतलब अभिलंब, इसका मतलब क्या हो रहा है, तो अपवर्तन हो रहा है ना, तो अपवर्तन समझेंगे, है ना। तो कांच में जो है प्रकाश का पूरा क्या होती है, दर्पण में प्रकाश का पूरी के पूरी तरीका से परावर्तन होता है। समझ में आ गया। तो परावर्तन के बारे में समझा दिए, परावर्तन क्या चीज होता है, जिस माध्यम से आती है उसी माध्यम में लौट जाती है। समझ में आ गया ना, इसके बारे में समझेंगे, कोई दिक्कत। तो दर्पण बोलेंगे कि दर्पण सबसे पहले कितनी प्रकार की होती है, तो दर्पण मुख्यतः जो होती है दो प्रकार की होती है। कितनी प्रकार की होती है, दो प्रकार की। कौन कौन जी, तो एक होता है समतल दर्पण, समतल दर्पण, है ना, प्लेन मिरर, है ना, जिसे हम बोलते हैं। और दूसरा होता है गोलीय, गोलीय दर्पण, जिसे हम क्या कहते हैं, स्फेरिकल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्फेरिकल, है ना, ये है। कोई दिक्कत, स्फेरिकल मिरर, कोई दिक्कत। दर्पण जो है इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो मिरर बोलते हैं, है ना। और उसके बाद दर्पण जो है कितनी मुख्यतः कितनी प्रकार की होती है। अच्छा, दर्पण सबसे पहले आते हैं, दर्पण किसे कहते हैं, तो कांच का वैसा भाग जिससे प्रकाश की क्या हो जाती है, सिर्फ क्या हो जाए, परावर्तन हो जाए। प्रकाश को क्या बोले, क्या कर दे, परावर्तन कर दे, लौटा दे, है ना, जिस माध्यम से आती है उसी माध्यम में मोड़ दे, उसे हम क्या कहेंगे, दर्पण कहेंगे। कोई दिक्कत। अब ध्यान से देखिएगा, दर्पण दो पर, दो प्रकार के होते हैं, समतल दर्पण और गोलीय दर्पण। समतल प्लेन मिरर और गोलीय दर्पण, है ना, स्फेरिकल मिरर। समझ में आ गया। तो समतल दर्पण क्या होती है, समतल दर्पण का डिफिनेशन क्या बोलेगा, इसकी सतह जो होती है सपाट होती है ना, समझ में आ रहा है ना? समतल मतलब सरल, समतल होती है, इसके लिए इसे क्या बोलते हैं? इसकी सतह जो परावर्तक सतह जो होता है क्या होती है? सपाट के जैसा होता है, एकदम पूरा प्लेन के जैसा, है ना, प्लेन रहता है, उसी लिए हम इसको क्या कह दिए, क्या कह दिए? समतल दर्पण। और गोलीय दर्पण जो होता है क्या होती है? ध्यान से देखिएगा, समतल दर्पण किसे कहेंगे जी? तो समतल दर्पण जिसकी परावर्तक सतह क्या होती है? सपाट होती है, उसे हम क्या बोलते हैं? समतल दर्पण बोलते हैं। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? ये किसका है? तो समतल दर्पण का, है ना। परावर्तक सतह पूरा का पूरा जितना भी परावर्तक सतह होता है क्या होती है? सपाट होती है, उसे हम क्या बोलते हैं? समतल दर्पण बोलते हैं, प्लेन मिरर बोलते हैं। समझ में आ गया? गोलीय तो नाम से ही पता चल रहा है क्या है, स्फीयर माने क्या होता है, है ना, गोल, गोलीय है ना, स्फीयर, गोलीय दर्पण है ना। गोलीय मतलब क्या चाहिए? गोल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? गोल होना चाहिए। इसका मतलब ये क्या है? गोलीय दर्पण है। समझ में आ गया? गोलीय क्या है? तो दर्पण है। समझ में आ गया? इसकी जो है परावर्तक सतह क्या होने चाहिए? गोलाकार होना चाहिए, उसे हम क्या चीज बोलते हैं? गोलीय दर्पण बोलते हैं। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? आते हैं दर्पण सबसे पहले, तो दर्पण किसे कहेंगे? दर, दर्पण जो है वो वैसा उस सभी को, वैसा सभी वस्तु जिससे क्या हो जाए, प्रकाश की किरणें क्या हो जाए, परावर्तक हो जाए, परावर्तन हो जाए। कांच का वैसा सिल्ली जिससे पूरे के पूरे प्रकाश की किरणें जो हो जाती क्या हो जाए, परावर्तन हो जाए, उसे हम क्या कहेंगे? दर्पण कहेंगे। दर्पण दो प्रकार की होती हैं, समतल दर्पण और गोलीय दर्पण। बोलिए कि सर हम तो दर्पण पढ़े हैं दो प्रकार के, कौन कौन सा? तो बोलिएगा किस कौन सा? तो बोलिएगा क्या चाहिए, एगो होता है क्या चाहिए, ध्यान से देखिएगा आगे, इसी का भाग है स्फेयर, स्फेरिकल जो होता है, है ना, इसी में होता है क्या चीज, स्फेयर में ही होता है। इसका भी दो पार्ट होता है, अवतल, अवतल और उत्तल दर्पण। ध्यान से देखिएगा क्या होता है, अवतल और उत्तल दर्पण, है ना। ध्यान से देखिएगा, आगे बताते हैं अच्छा से। इसकी यहां पे पार देते हैं इसकी आकृति, कोई दिक्कत? गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन सा? अवतल दर्पण अवतल दर्पण, दूसरा क्या होता है? उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण समझ में आ गया? अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण क्लियर है? कॉनकेव और कॉन्वेक्स, है ना, इसे हम बोलते हैं कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स मिरर, इसको हम बोलते हैं क्या चीज? कॉनकेव, है ना, कॉनकेव मिरर, और उसको क्या बोलते हैं? Convex mirror. क्लियर है? समझ में आ गया? कॉन्वेक्स मिरर का जो होता है परावर्तक सतह जो होता है, है ना, ध्यान से देखिएगा, इसकी जो परावर्तक सतह होता है धंसा हुआ होता है, उसे हम क्या कहेंगे? कॉनकेव। और इसकी जो होती है परावर्तक सतह उठा हुआ होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? उत्तल। समझ में आ गया? क्लियर है? अब देखिएगा ध्यान से, ऊपर से ही चलते हैं, ध्यान से देखिएगा, क्लियर है? सबसे पहले दर्पण मिरर के बारे में समझाएं, है ना। कांच का वैसा सिली जिस जो क्या कर दे, प्रकाश को पूरी के पूरे क्या कर दे, परावर्तन कर दे, उसे हम क्या कहते हैं? दर्पण कहेंगे। दर्पण दो प्रकार की होती है, समतल दर्पण और गोलीय दर्पण। समतल दर्पण किसे कहेंगे? जिसकी जो सतह जो होता है सपाट होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? समतल दर्पण, है ना। और इसका मतलब दूसरा जो है, इसकी जो है फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या जो है क्या हो जाए, अनंत होता है, उसे हम क्या चीज कहते हैं? समतल दर्पण कहते हैं। समझ में आ गया? समतल क्वेश्चन आता है कि समतल दर्पण का जो फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या होता है, इसके बारे में समझाएंगे आगे, है ना, इस टेंशन लेने वाली बात नहीं है, तो आगे हम समझाएंगे फोकस दूरी क्या होता है, वक्रता त्रिज्या क्या होता है ना, इसके बारे में समझाएंगे, कोई दिक्कत? तो सबसे पहले हम चलेंगे समतल दर्पण के बारे में, उसके बाद चलेंगे कहाँ पे, गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण के दो पार्ट, इसको बीच में हम क्या कर देते हैं, विभाजित कर देते हैं। तो इस कितना पार्ट पार्ट में बढ़ जाता है, दो पार्ट में। तो दो पार्ट में बढ़ जाता है, तो एक पट्टी जब हम अंदर की ओर हम पोत देते हैं, मतलब रंगाई कर देते हैं, तो अंदर की ओर रंगाई करते हैं तो बाहर हो जाएगा चिकना, तो उत्तल दर्पण में बदल जाता है। और जब हम बाहर की ओर पोताई कर देते हैं, है ना, रंगाई कर देते हैं, तो अंदर के भाग क्या हो जाएगा, तो चिकना हो जाएगा। तो जिधर चिकना रहेगा, अंदर के भाग चिकना रहेगा तो अवतल दर्पण, बाहर का भाग चिकना रहेगा तो उत्तल दर्पण में रखते हैं। समझ में आ गया? तो गोलीय दर्पण का ही भाग है कौन सा, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण जो होता है किससे निर्माण होता है, तो गोलीय दर्पण से निर्माण होता है। समझ में आ गया? तो ध्यान से देखिएगा कि समतल दर्पण में सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि समतल दर्पण में जो है किसको कहेंगे, है ना, डिफाइन करें। तो समतल दर्पण परावर्तक सतह जो होता है क्या होती है, सपाट होती है, इसकी फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या क्या होती है, तो अनंत होती है, उसे हम क्या कहेंगे, समतल दर्पण कहेंगे। कोई दिक्कत? उसी प्रकार आता है गोलीय दर्पण में। गोलीय दर्पण जो होता है अवतल दर्पण होता है, दो पार्ट में बंटती है, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में। समझ में आ गया? तो अंदर की ओर हम पोताई कर देते हैं तो बाहर चिकना हो जाता तो उत्तल दर्पण में रख लेते हैं। और जब हम अंदर की, बाहर की ओर हम पोताई कर देते हैं, अंदर की ओर क्या होता है, चिकना होता है, तो जो हम अवतल दर्पण में रख देते हैं। समझ में आ गया? तो चलते हैं सबसे पहले समतल दर्पण में। समतल दर्पण के बारे में डिटेल से समझेंगे, कोई दिक्कत? तो समतल दर्पण के बारे में समझने वाले हैं, है ना, अच्छी तरीका से ध्यान दीजिएगा, है ना। समतल दर्पण सबसे पहला होता है क्या चीज, हेडिंग मार लीजिए, समतल, समतल दर्पण। क्या होता है? समतल दर्पण। क्लियर है ना? प्लेन मिरर, प्लेन मिरर समझ में आ गया? कोई दिक्कत? समझ में आ गया ना? प्लेन मिरर के बारे में समझते हैं। प्लेन मिरर का फिगर क्या बताए कि समतल दर्पण का फिगर बताए ना कि, कि जिसकी परावर्तक सतह, दर्पण कहेंगे तो परावर्तन आना जरूरी है। क्यों? क्योंकि दर्पण का मतलब ही होता है क्या चीज, प्रकाश को परावर्तन करना। तो ये क्या हो गया? तो समतल दर्पण का, है ना, ऐसी इसी के द्वारा हम सूचित करते हैं, है ना। कोई दिक्कत है? समझ में आ गया? तो समतल दर्पण के बारे में समझेंगे, है ना। तो समतल दर्पण का यूज भी बताएंगे, समतल दर्पण में कहां पर, कहां प्रतिबिंब बनेगा, है ना, इसके बारे में समझेंगे। कोई दिक्कत? तो समतल दर्पण जो होता है, ध्यान से देखिएगा कि समतल दर्पण में सबसे पहले जिसकी परावर्तक सतह क्या होती है, सपाट होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, समतल दर्पण। तो समतल दर्पण में जो है ध्यान दीजिएगा, कुछ पॉइंट है कि समतल दर्पण में जो होता है हमेशा प्रतिबिंब की स्थिति जो बनता है, हमेशा समतल दर्पण में हमेशा हमेशा समझ में आ रहा है ना, हमेशा जो है प्रतिबिंब प्रतिबिंब सीधा, है ना, बराबर काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। पहला पॉइंट काल्पनिक, समझिएगा, है ना। पॉइंट लिखवा रहे हैं सबसे पहले, है ना। समतल दर्पण में क्या क्या चीज पॉइंट होता है कि समतल दर्पण में हमेशा जो प्रतिबिंब बनेगा सीधा बनेगा, बराबर बनेगा और काल्पनिक बनेगा। काल्पनिक मतलब समझ रहा, इसको हम क्या कर सकते हैं, है ना, फिल्म वगैरह में जो होता है उसको हम उतार नहीं सकते, है ना। कोई दिक्कत है? ध्यान से देखिएगा, हमेशा प्रतिबिंब कैसा बनता है, तो सीधा, बराबर और प्रतिबिंब कैसा बनता है, तो काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। समझ में आ गया? दूसरा पॉइंट क्या होता है, सबसे दूसरा पॉइंट जो होता है, इसकी जो होती है, है ना, आभासी बनता है। क्या बोलते हैं? आभासी, जिसको हम कहते हैं काल्पनिक को क्या कर सकते, सिर्फ आभास कर सकते हैं, है ना, कि मेरा ही प्रतिबिंब है, आभास सिर्फ कर सकते हैं, काल्पनिक के मतलब। कोई दिक्कत है? अब ध्यान से देखिएगा, हम हम सब जो यूज करते हैं मिरर, हमारे घरों में जो मिरर यूज होता है, दर्पण यूज होता है, तो समतल दर्पण का ही यूज करते हैं। समझ में आ गया? तो समतल दर्पण का यूज होता है। तो ध्यान से देखिएगा क्या चीज, ध्यान से देखिएगा कि लगेगा हम जो कुछ कोई भी काम करेंगे तो हम दब, जब दाएं हाथ से काम करेंगे तो लगेगा हमको आभास क्या चीज कि बाएं हाथ से हो रहा है। जब हम बाएं हाथ से कोई काम करेंगे तो लगेगा आभास हमको लगेगा, लेकिन सच में कौची कर रहे हैं, जो हाथ हम यूज कर रहे हैं तो वही हाथ होगा ना, लेकिन क्या बोलता है, पार्श्विक उल्टा प्रतिबिंब बनाता है। इसका मेन पॉइंट है समतल दर्पण का, ध्यान से देखिएगा क्या बनाती है, तो पार्श्विक उल्टा प्रतिबिंब बनाता है, पार्श्विक, है ना, पार्श्विक जो होता है उल्टा, पार्श्विक उल्टा, है ना, पार्श्विक उल्टा प्रतिबिंब बनता है। ध्यान ध्यान से देखिएगा इसको जो है पार्श्विक उल्टा करने का मतलब क्या चीज कि हम तो जो काम कर रहे हैं तो सच सच कर रहे हैं, लेकिन उसमें झूठ मूठ के क्या बोलता है कि ये जो है हम दाएं हाथ से कोई भी काम करते हैं तो बाएं हाथ वाला दिखाता है, और बाएं हाथ से जो काम करता है तो हमको आभास लगता है कि दाएं हाथ से कर रहे हैं। समझ में आ गया ना? तो ऐसे है ना आभास कराता हमको, लेकिन वास्तविकता नहीं है, है ना। तो पार्श्विक उल्टा कहने का मतलब क्या चीज, झूठी, है ना, पार्श्विक उल्टा मतलब झूठी से याद रखना है ना, कम समझ में आया ना। तो झूठी उल्टा प्रतिबिंब बना रहा है ना। मान ले क्या बोले थे कि जो हम काम करेंगे दाएं तो बा, बाएं हाथ का आभास दिखा दिलाएगा, और जब हम बाएं हाथ का करेंगे तो दाएं हाथ का आभास दिलाएगा। इसीलिए हम कह सकते, इसको हम कह दिए क्या चीज, पार्श्विक उल्टा प्रतिबिंब बनता है। क्लियर है? अगला पॉइंट जो है बोलता है, ध्यान से देखिएगा, इसका पॉइंट मेन रहता है ना। अगला पॉइंट क्या होती है कि समतल दर्पण के जितनी हम आगे हम रहेंगे, किसी वस्तु को हम रखेंगे, उतने ही पीछे उसका प्रतिबिंब बनेगा। समझ में आ गया? इसका मतलब हम कह सकते हैं कि दर्पण से, दर्पण से वस्तु दूरी, वस्तु दूरी बराबर होता है दर्पण से, दर्पण से प्रतिबिंब दूरी।
समझ में आ गया? तीसरा पॉइंट क्या बोलता है कि दर्पण से वस्तु दूरी, मतलब जितनी दर्पण जहां पे मान लीजिए यहां पे कोई दर्पण है और कोई वस्तु इधर खड़ी है, मान ले जाए, है ना, क्या रखा हुआ है कोई वस्तु, इधर क्या हुआ है, रखा हुआ कोई वस्तु है, कितनी मीटर पर, तो मान लिया जाए 10 मीटर पर, तो ये जो है क्या है, समतल दर्पण यहां पे धर देंगे, तो इसी के जस्ट पीछे बनेगा कितना मीटर पर, तो 10 ही मीटर पर कई प्रतिबिंब बनेगा। समझ में आ गया? सीधा पार्श्विक उल्टा रहेगा। समझ में आ गया? इधर दायां हाथ रहेगा तो इधर बायां दिखाएगा, और बायां रहेगा तो दायां दिखाएगा। समझ में आ गया? इतना दूर क्लियर। और जितनी दूरी पर आगे रहेगा वस्तु उतना ही दूरी पर पीछे उसका प्रतिबिंब बनाएगा। तो एक पॉइंट और क्लियर हो गया कि हमेशा जो होता है प्रतिबिंब जो बनता है दर्पण से पीछे बनता है। समझ में आ गया? एक पॉइंट तो और क्लियर हो गया कि समतल दर्पण में क्या लिख सकते हैं कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब प्रतिबिंब हमेशा हमेशा दर्पण से पीछे बनता है, दर्पण के पीछे बनता है, है ना, लिख सकते हैं कि नहीं, दर्पण के पीछे बनता है। समझ में आ गया? क्लियर। एक पहला पॉइंट क्या चाहिए, हमेशा प्रतिबिंब जो है इसमें समतल दर्पण में हमेशा प्रतिबिंब सीधा, बराबर और काल्पनिक बनता है। समझ में आ गया? और दूसरा पॉइंट पार्श्विक उल्टा प्रतिबिंब बनाता है, इसका मतलब समझाई दिए, दायां को बायां दिखाएगा, बायां को दायां क्या करेगा, हमको आभास दिलाएगा, लेकिन सच में नहीं होता है। समझ में आ गया? तीसरा पॉइंट क्या हो रहा है, तीसरा पॉइंट बोला, ये पहला पॉइंट है, ये दूसरा पॉइंट, ये तीसरा पॉइंट। समतल दर्पण कितना पॉइंट है, है ना, ध्यान से देखिएगा। चौथा तीसरा पॉइंट में दर्पण से वस्तु की दूरी और दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी दोनों बराबर होती है। समझ में आ गया? तो जितनी दूरी पर आगे जो है किसी वस्तु समतल दर्पण के आगे वस्तु रख देंगे उतना ही दूरी पर पीछे उसका प्रतिबिंब बनेगा। तो एक पॉइंट और क्लियर हो गया कि समतल दर्पण में जो है प्रतिबिंब हमेशा दर्पण के पीछे बनता है। कोई दिक्कत है? समझ में आ गया? क्लियर है ना? और बराबर बनता है, क्लियर है। अगला पॉइंट, समतल दर्पण की समतल दर्पण की फोकस दूरी, जिसे हम एफ कहते हैं, है ना, और वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या क्या होती है? अनंत होती है, अनंत होती है, है ना। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? रुक जाए बता, क्लियर है? अगला पॉइंट ये हो गया, समतल दर्पण का मेन पॉइंट है, है ना। आज यहीं तक चल, चलते हैं, इसके बाद हम कल अगले वीडियो में बढ़ाएंगे, है ना, जीरो टू हीरो, हीरो लेवल तक, है ना, आपको बताएंगे, है ना, आपको ध्यान देना है। चलिए आज यहीं तक चलते हैं, आगे फिर कल होगा। जय हिंद।